Namaskar Doston, कांग्रेस की वरिष्ठ नेता Sonia Gandhi rajya sabha के लिए नामांकन करने वाली हैं। इससे पहले ये ऑफर Priyanka Gandhi को दिया गया था, लेकिन उन्होंने इससे इनकार कर दिया है। Sonia Gandhi मौजूदा समय में उत्तर प्रदेश की rajya sabha सीट से लोकसभा सांसद हैं। सूत्रों के हवाले से पता चला है कि वो राजस्थान या फिर हिमाचल प्रदेश से rajya sabha के लिए नामांकन कर सकती हैं। वहीं कांग्रेस महासचिव Priyanka Gandhi इस बार लोकसभा चुनाव लड़ सकती हैं। Priyanka Gandhi के उत्तर प्रदेश की रायबरेली सीट से चुनाव लड़ने की सबसे ज्यादा संभावना है। दरअसल 27 फरवरी को होने वाले rajya sabha चुनाव के लिए दिल्ली में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के आवास पर एक अहम मीटिंग हुई थी। इंडिया गठबंधन के दलों के नेताओं के साथ लोकसभा चुनाव 2024 के लिए सीट बंटवारे को लेकर बातचीत की गई। इसी दौरान ये भी चर्चा की गई कि Sonia Gandhi और Priyanka Gandhi को rajya sabha से सदन में भेजा जाना चाहिए। हालांकि Priyanka Gandhi ने इस ऑफर को ठुकरा दिया, जिसके बाद Sonia Gandhi rajya sabha का नामांकन करने पर राजी हो गई हैं और अब वो नामांकन करने वाली। Sonia Gandhi को पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की खाली हो रही rajya sabha सीट ऑफर करने पर विचार किया जा रहा है। दोस्तों, rajya sabha में Sonia Gandhi के जाने का अर्थ ये भी होगा कि कांग्रेस संसदीय दल की अध्यक्ष बने रहने का रास्ता उनके लिए खुल जाएगा। rajya sabha की छप्पन सीटों के लिए हो रहे चुनाव में कांग्रेस को दस सीटें मिलनी हैं। इसमें राजस्थान की तीन सीटों पर हो रहे चुनाव में कांग्रेस को एक सीट मिलनी है और इस पर Sonia Gandhi की उम्मीदवारी की चर्चाएं पार्टी में सबसे ज्यादा हैं। वहीं Priyanka Gandhi ने अभी तक कभी भी चुनाव नहीं लड़ा है। रायबरेली की सीट कांग्रेस की सबसे सुरक्षित सीट मानी जाती है। उन्नीस सौ बावन के पहले लोकसभा चुनाव के बाद से कांग्रेस यहां सिर्फ तीन बार हारी है। Sonia Gandhi से पहले इस सीट से फिरोज गांधी, इंदिरा गांधी और अरुण नेहरू जैसे लोग चुनाव लड़ चुके हैं। कांग्रेस के लिए ये बड़ा बदलाव हो सकता है। Sonia Gandhi दो हज़ार छह से रायबरेली सीट पर लोकसभा चुनाव लड़ती आ रही हैं। ये कांग्रेस की पारंपरिक सीट मानी जाती है। सोनिया ने दो हज़ार उन्नीस तक इस रायबरेली से सात बार चुनाव जीता है। Priyanka Gandhi के लिए इसे चुनावी सफर की शुरुआत भी माना जा सकता है। दोस्तों, करीब दस साल के सक्रिय राजनीति का हिस्सा बने रहने के बाद Priyanka Gandhi के लिए रायबरेली एक सुरक्षित सीट है। दोस्तों, अगर देखा जाए तो Priyanka Gandhi भीड़ खींचने वाली महिला हैं। जितने भी सालों तक उन्होंने रायबरेली में अपनी मां का प्रतिनिधित्व किया है, उसमें वो काफी असरदार रही हैं। उन्हें चुनाव से पहले यूपी में कायाकल्प के लिए कांग्रेस की बड़ी उम्मीद माना जा रहा है। आपको क्या लगता है, अपनी राय में कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम है फरीन अंसारी। आप रहें स्वस्थ मस्त, बस यही है दुआ हमारी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।